कुछ साल पहले तक देश में Ram Navami का पर्व बिना किसी शोर शराबे के आकर निकल जाता था। पूरा पारंपरिक तरीके से इसे मनाए जाने की सदियों से परंपरा चली आ रही है, लेकिन ये परंपरा पिछले तीन सालों से बदल गई है। शांति और विश्वास के प्रतीक के इस पर्व पर अशांति की छाया पड़ गई है। इस बार भी Ram Navami पर कई शहरों में शांति व्यवस्था बिगड़ी और सबसे बड़ी बात यह है कि हालात उन्हीं राज्यों में खराब हुए जिसमें एक खास दल जमीन पर बेहद मजबूत है। तो किस राज्य में बिगड़े हालात और क्या है अब स्थिति, रिपोर्ट में देखें।
Ram Navami के दिन बंगाल का हावड़ा हो, बिहार का सासाराम और बिहार शरीफ, या गुजरात का अहमदाबाद या फिर महाराष्ट्र का छत्रपति संभाजी नगर, भगवान राम का जुलूस निशाना बना और राजनीति का केंद्र भी। कई शहरों में तो ऐसा पहली बार हुआ कि जुलूस शांति से नहीं निकल पाया। हावड़ा और सासाराम में तो दूसरे दिन भी दो समुदाय आमने सामने बने रहे। जिन राज्यों में टकराव हुआ वहां प्रशासन की नींद देर से टूटी। अब एक दूसरे पर दोष मढ़ने का खेल शुरू हो गया है। बंगाल में तो टीएमसी और bjp के बीच में वोट की फसल काटने का खेल शुरू हो चुका है। पंचायत चुनाव में इसे भुनाने की कोशिश होगी, ये भी तय माना जा रहा है। तो वहीं बिहार में Nitish Kumar हैरान हैं कि उनके सुशासन में अचानक कानून व्यवस्था पर सवाल कैसे उठ रहे हैं। जहां टकराव हुआ वहां इंटरनेट बंद कर दिया गया है, धारा 144 लगा दी गई है। बिहार के सीएम Nitish Kumar ने कहा कि बिहार में लॉ एंड ऑर्डर पर कोई सवाल नहीं है। जो भी घटना हुई है उसके पीछे गड़बड़ी है, जरूर इसके पीछे किसी न किसी का हाथ है। हमने मामले के एक एक पहलू की तहकीकात करने के आदेश दे दिए हैं। जो भी दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। राज्य में कानून व्यवस्था की कोई समस्या नहीं है। Nitish Kumar ने सख्ती से कार्रवाई करने को कहा है तो mamata banerjee ने हावड़ा मामले में सीआईडी जांच के आदेश दे दिए हैं। लेकिन bjp को ममता की पुलिस पर भरोसा नहीं है, वो एनआईए या फिर सीबीआई जांच की मांग कर रही है। कोलकाता हाई कोर्ट में भी इसे लेकर याचिका दायर की गई है, जबकि महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजीनगर में भी स्थिति अब सुधरती दिख रही है। यहां भी Ram Navami पर कानून व्यवस्था सवालों में आ गई थी। चिंता की बात यह है कि संभाजीनगर में पहली बार इस तरह की घटना हुई है। कर्नाटक और गुजरात में भी इसी तरह के टकराव की खबरें Ram Navami पर आई हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि टकराव की अधिकांश खबरें उन्हीं राज्यों से आ रही हैं जहां पिछले साल भी इसी तरह के टकराव की खबरें सामने आई थीं, जिसके बाद सवाल उठ रहे हैं कि इनके पीछे कहीं राजनीति तो नहीं है। dblive ki report.